इस tutorial में हम AP सीरीज़ का ये एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिसकी सिर्फ स्टेटमेंट को ही समझना एक मेन काम है इसमें, उसके बाद क्वेश्चन जो है वो बड़े आराम से सॉल्व हो जाएगा। ये क्वेश्चन क्या कहता है, A sum of rupees 700 is to be used to give 7 cash prizes to students of a school for their overall academic performance. तो एक स्कूल है जिसमें 7 बच्चों को cash प्राइज दिया गया है और टोटल cash प्राइज जो है वो 700 रुपीज़ है। ठीक है, तो 700 रुपया हमने 7 स्टूडेंट्स में किसी तरीके से डिवाइड किया है। कैसे डिवाइड किया है उसके ऊपर बात करते हैं। If each prize is rupees twenty less, rupees twenty less than its preceding prize, तो वो कह रहा है कि हर एक प्राइस जो है वो पिछले स्टूडेंट को जितने पैसे दिए गए हैं ना उससे 20 रुपये कम है। जैसे मान लो, ऐसे ही मैं एग्जांपल ले रहा हूँ कि अगर पहले स्टूडेंट को आपने 100 रुपये दिया तो अगला स्टूडेंट जो है, जो सेकंड विनर है, जो सेकंड बेस्ट परफॉर्मर है, उसको 80 रुपये मिलेंगे, उसके अगले वाले को 60 रुपये मिलेंगे, उससे अगले वाले को 40 रुपये मिलेंगे। तो इस तरह से 20 20 20 20 कम करके 7 स्टूडेंट्स को पैसे दिए गए। अब कितने हैं ये हमें पता नहीं है, कितने कितने मिले, ये जस्ट मैंने आपको एग्जांपल दी है, तो इसको हम छोड़ देते हैं। हमें पता नहीं है तो हम ये मान लेते हैं कि पहले स्टूडेंट को हमने रुपीस दिए हैं ए, ठीक है, तो पहली टर्म को मैंने ए मान लिया कि ए रुपीज़ जो हैं, ए रुपीज़ मैंने पहले स्टूडेंट को दिए, ठीक है। तो सेकंड स्टूडेंट को मैं कितने दूंगा, ए माइनस ट्वेंटी। थर्ड स्टूडेंट को मैं कितने दूंगा, ए माइनस फोर्टी, ठीक है, 20 रुपये और कम। उसके अगले स्टूडेंट को A minus sixty and so on. तो 20 20 20 20 रुपये मैं कम देता गया सबको, ठीक है। तो ये तो हो गए मेरे cash prizes की इस तरह से मैंने दिए। टोटल दिए हैं 700, दिए हैं टोटल 7 बच्चों को। तो इसको अगर आप देखो तो ये मेरी एक AP सीरीज़ बन रही है जिसमें फर्स्ट टर्म मुझे पता नहीं है, ए को चलो मैंने ए ही मान लिया, लेकिन कॉमन डिफरेंस सब में कितना है, माइनस ट्वेंटी, ठीक है, क्योंकि 20 20 20 20 कम होते जा रहे हैं तो कॉमन डिफरेंस मुझे पता चल गया। टोटल cash प्राइस 700, तो यानी कि एस सेवन इन सातों का सम जो है वो 700 है, तो इसका मतलब एन जो है वो 7 हो गया। तो अब मुझे एन पता है, ठीक है, मुझे एस एन पता है, उसके बाद मुझे कॉमन डिफरेंस डी पता है, तो इस फॉर्मूला को यूज़ करके एस एन की वैल्यू पता है, एन की वैल्यू पता है, डी की वैल्यू पता है, तो वहाँ से मैं फर्स्ट टर्म यानी कि ए ये निकाल लूँगा। तो पहले बच्चे को कितने पैसे मिले जब मैंने यहाँ से निकाल लिया, उसके बाद 20 20 20 20 कम करके मैं सारे cash prizes की लिस्ट जो है उसको लिख सकता हूँ, और यही मुझे फाइंड आउट करना है, find the value of each of the prizes, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे अब लिखना शुरू करते हैं। सो टोटल cash प्राइस कितना है, टोटल है रुपीज़ 700, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ prizes कितने हैं?
Total सात टोटल नंबर ऑफ प्राइजेज हैं, ठीक है। तो this implies N is equal to seven and S seven is equal to seven hundred, ये आ गया हमारे पास। ओके, अब हम कंसिडर कर लेते हैं कि पहले बच्चे को जो कैश प्राइस मिला है वो मिला है rupees A. Okay, let first prize is equal to rupees A. This implies second prize कितना हो जाएगा, हो जाएगा rupees A minus twenty and third prize कितना हो जाएगा, हो जाएगा rupees A minus forty and so on, which is an A P. और इसमें कॉमन डिफरेंस डी मेरा कितना हो गया, A minus twenty minus A. Second term में से फर्स्ट टर्म को माइनस किया तो ये मेरे पास आ गया माइनस ट्वेंटी, तो कॉमन डिफरेंस आ गया मेरे पास, एन आ गया मेरे पास, एस एन मुझे पता है, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म मैं निकाल लेता हूँ। नाउ पहले ये फॉर्मूला लिख लो, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे एस एन, एस एन की वैल्यू हमें पता है कि ये हो गया seven hundred is equal to N by two, N की value seven, seven by two into two A, A की वैल्यू अभी मुझे पता नहीं है, वो मैंने निकालनी है, तो two A plus N minus one यानी कि सेवन माइनस वन तो वो सिक्स हो जाएगा, मैं सीधे लिख देता हूँ, इंटू डी, डी की वैल्यू कितनी है माइनस ट्वेंटी, डी की वैल्यू जो है वो हमने माइनस ट्वेंटी निकाली, ठीक है। तो टू इधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा फोर्टीन हंड्रेड, सेवन डिवाइड हो जाएगा इधर जाके is equal to two A minus one hundred and twenty, तो ये यहाँ पे कटा, ये हो गया टू हंड्रेड, तो टू ए कितना हो गया two hundred plus one hundred and twenty which is equal to three hundred and twenty, तो यहाँ से ए मेरा कितना आ गया three hundred twenty by two which is equal to one hundred and sixty. तो इसका मतलब पहले बच्चे को हमने इतने रुपीस दिए हैं वन हंड्रेड एंड सिक्सटी। और अब हमें क्या करना है, हमें ये पूरी लिस्ट लिखनी है कि हर किसी बच्चे को कितने कितने रुपए मिले, प्राइस में कितने रुपए गए, ठीक है। तो पहले बच्चे को अगर वन सिक्सटी गए तो दूसरे को एक सौ चालीस जाएंगे, बीस रुपये कम, अगले को वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी, फिर जाएंगे वन हंड्रेड, फिर कितने जाएंगे एटी रुपीज़, कितने हो गए वन टू थ्री फोर फाइव। उसके बाद अगले बच्चे को जाएंगे साठ रुपये और फिर अगले बच्चे को जाएंगे forty rupees and this is your answer. और इसको अगर आप ऐड करके देखोगे तो इन सब का सम जो है वो आपको सेवन हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएगा। तो ये आप लास्ट में वेरीफाई भी कर सकते हो। सो, इतना सिंपल सा था ये क्वेश्चन, सिर्फ और सिर्फ इसमें आपको क्वेश्चन को समझना ही इम्पॉर्टेंट था, right. So that's it from this tutorial, keep watching Mathemafia.